आज हम बनाएंगे औरेंज मूस केक मूस की रेसिपी मैं आपको बता चुकी हूँ आज हम उसका केक बनाएंगे सबसे पहले औरेंज स्पंज बनाना है जिसके लिए हमने लिए हैं चार अंड़े तख्रीवन 3 फौर्ट कप कैस्टर शुगर है एक कप मैदा है एक तीस्पून बेकिंग पाॉडर है औरेंज फूट कलर है थोड़ा औरेंज जूस है और यह औरेंज जैस्ट है यह इसके छिल मुझा लाच बनाने के लिए सबसे पहले हम एगवाइट और एग योग अलग करेंगे सबस्क्राइब करेंगे अब अ हम इसके अंदर जह है यह पैस्टर शोगर 3-4 कप डालेंगे एक एक ए अग डालेंगे तरह में और्मीण और यूर। आज यूज यूजर की अब इसके उड़ समय किया में दोर कि लिए जब०्र तरह उन गरिमसर क के दब। एक द्यूम्त करता है तरह में दालेंगे यहिए तोकर प्याउसट और अब हम इसे इस मोल्ड में शिफ्ट करेंगे यह आपने मोल्ड इस तरह लेना है ताके यह जो है वह बाद में आराम से निकल सके अ अब हम इसको पहले चेक कर लेंगे क्योंकि हमने इसके अंदर ही मूज डालना है यह देखिए माशला बहुत अच्छी तरह से यह बेक हो गया है यह देखिए यह पूरा अच्छी तरह से हमारा बेक हो चुक है दो स्लाइस करेंगे इसके अच्छी तरह सब्सक्राइब कर देखिए यह दो स्लाइस हमने कर दी है इसको हम बाद पिस मोल्ड में डाल लेंगे अच्छी तरह सब्सक्राइब कर देखिए और थोड़ा पानी और इसको बस अब इससे मॉइस कर लेंगे हम अधियर पियपिंग इस दी हम आख देखिए गुप मोद आखिए और तरह सब्सक्राइब कर देखिए. अधियर आखिए डाखिए पर खिए जाखिए. अब जो है यह हम इसके अंदर पूरा पूर कर देंगे और फिर हम इसमें और इंज सॉस यह और इंज ग्लेज जो भी आप कह लें इसके अंदर डालेंगे और फिर यह दूसरी लेयर हो हम इसके उपर रख देंगे और यह अगीन हम इसको फिर से जूस जो हमने बनाया था इससे मॉइस्ट कर लेंगे फिर अगीन जो हमने मूज बनाया था वह हम इसके उपर इसप्रेड कर देंगे पूरा इह हमने इसको और में एच्छी तना से शिफ्ट कर दिया और इसके इंदर थोड़ा सा और हम यह और इंज सॉस्ट दालेंगे और इसको तखरीबन एक से देड़ घंटे के लिए फ्रेज में सेट होने के लिए रख देंगे दीजे जनाब हमारा मज़ेदार सा औरेंज मूस केक बलकल रेड़ी है इस रेसिपी को जरूर ट्राय कीजेगा मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजेगा और वीडियो को लाइक और शेयर जरूर कीजेगा अला आफेज